नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में तो दोस्तों आज की इस नई वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप demand draft है जो की कैसे जरनेट करा सकते हो bank के थुरू और यह जो आप form देख रहे हो मेरे सामने रखा हुआ है यह रखा है demand draft बनवाने का form तो आज की इस पूरी वीडियो में आप सभी को बताने वालों की demand draft क्या होता है और कैसे आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते हो और इसे आपको है जो की कैसे bank से है जो की generate करवाना है पूरी जालकारी आपको A2J जो की इस वीडियो में मिलने वाली है तो इस वीडियो को बीच में skip नहीं करना है वरना फिर कुछ रह जाएगा तो आपको problem आएगी तो बिना किसी देरी के आप इस वीडियो को start कर लेते हैं तो देखी दोस्तों ये जो की है मेरे पास है DDMC application form DD मतलब demand draft, MC मतलब managers check तो ये जो की form है जिसके जरीए आप अपना demand draft है जो की जरनेट करवा सकते हो बैंक के जरीए तो चलिए सबसे पहले आपको बताता हम demand draft है क्या demand draft एक है जो की payment method है जो की सबसे safest payment method माना जाता है और जब भी आप किसी को demand draft देते हो तो 90% है जो की वो हमेशा successful होता है जैसे कि आपको पता है ये check वगएरा है जो की कई पर bounce हो जाती है या फिर insufficient balance के कारण है जो की check pass नहीं हो पाता है तो DD में ऐसा कुछ नहीं होता है और ये आप बिल्कुल safest है जो की mode माना जाता है payment के लिए तो इसे चलिए आपको बताता हूं कि इस form को आपको भरना कैसे होगा ये जो form है ये अपना HDFC bank demand draft जरनेट करने का form है तो सब से पहले तो जिस date को आप बैंक में जा रहे हैं उस date को है जो कि आप यहां पे भर होगे जिस date को आप ये form है जो की bank में जमा करा रहे हो जैसे कि मैं जो की 15 तारीक को कराने बाला हून तो 15 तारीक भर दिया याँ पर जुलाई भर दिया इस तरीके से है जो कि आप date है जो कि भर दोगे तो date बने कोई देखिए यहां पर branch तो जिस भी branch से आप डीडी जर्नेट करा रहे हो आनि कि demand आप जर्नेट करा रहे हो उस branch का यहां पर आप लिख दोगे तो लखनाव में जानी है हमारी यह payment डीडी की तो मैं जो कि यहां पर करूँगा demand draft payable at तो यहां पर मैं इस पे टिक करूँगा और यहां पर जो कि लखनाव लिख दूँगा तो इस तरीके से जो कि आपको भी लिखना है जहां पर है जो कि आपका ये डिडी जाने वाला है और मान के चलिए आपका ये डिडी दिली में ही जाना है यानि कि दिली से ही आप डिडी जर्नेट करवारे हो अपना डिमांड राप और दिली में ही उसकी पेमेंट होनी है तो आप सिंपल ये जो कि मैनेजर चेक पर है जो क पूछ लोगे उनकी account में जो भी नाम होगे जो account holder का यो लिखऊगे या जो company को आप बना के दे रहे हो company लिखऊगे तो उसी साथ से आपको यहां पर लेना है अपने मुताविक जो इसको भी payment कर रहे हो वह आप जो कि यहां पर लिख लोगे तो इस तरीके से यह भर दोगे यहाँ पर अब आता है amount तो amount आप जितने रुपे का भी DD जरनेट कर रहे हो जैसे कि मैं यहाँ पर करने वालों 25,000 रुपे की DD तो यहाँ पर हम 25,000 भर देंगे इस तरीके से और figures में आप भर दोगे figures में आप भर दोगे यहाँ पर 25,000 इतना है जो कि आप यहाँ पर भर दोगे यहाँ पर 25,000 only इतना आप लिख दोगे तो यह भरने के बाद है जो कि आपको यहाँ पर आ जाना होगा नीचे यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है mode of payment तो जो भी आप डीडी जरनेट कराते हो तो आपको बताता हूँ payment है जो कि आपको advance में बैंक वालो को देनी होती है वो आप चाओ तो cash से दे दो cash से दे रहे हो तो simply cash पर tick करो और जब यह आप form देने जाओगे तो आपको जो कि cash साथ में लेके जाना होगा 25,000 रुपे और मान के चलिए कि आप check से अपने account से पैसर कटान चारे है तो check पर आप यहाँ पर tick लगाओगे इस तरीके से और अपना है जो कि check का number लिख दोगे और उस check को भी साथ में लेके जाना है वो यहाँ पर है जो कि अपना नाम लिख देगा उसके बाद यहाँ पर आप आते हो तो यह देखिए please deliver demand draft तो जो भी है जो कि demand draft आपका जो कि collect करेगा bank से उसका नाम लिख दोगे आप खुद collect कर रहे हो तो अपना नाम लिख दोगे कोई प्रोब्लम वलिवाद इसमें नहीं है यह इतना मैटर नहीं करता है बाकि आते हैं यहाँ पर barrier signature customer signature name तो यहाँ पर क्या करना होगी तो यहाँ पर आप सब्सक्राइब जोगी इसमें अपना sign मार दोगे यहाँ पर भी आप अपना sign कर दोगे और यहाँ पर भी आप अपना ही sign करोगे बात रही यहाँ पर यहाँ पर अपना है जो कि नाम लिख दोगे जो भी आपका नाम है वो आप यहाँ पर लिख दोगे उसके बाद है जो कि आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है जितना करना था आपको मैंने बता दिया है बाकी आप यह जो देख रहे हो यह है बैंक की यूज के लिए इसमें आपको किसी परकार से कुछ भी यूज नहीं करना है यह सारा बैंक वाले करके देंगे बात रही यहाँ पर दिखिए जब भी आप अपना पैसा चेक और यह फॉर्म है जो की बैंक में जमा कराते हो तो आपको यह जो की ध्यान से है जो की याद करके अपना यह जो की रिसिप्ट ले ले लेना होगा जिस पर की बैंक वाले अपनी मोहर मार के देंगे और यह रहेगा आपका सबूत जब आपको यह जो की बैंक में डीडी लेने के लिए बुलाया जाएगा तो आपको यह रिसिप्ट है जो की लेके जाना होगा जबी आपको आपका डिमांड ड्राफ है जो की दिया जाएगा और डिमांड ड्राफ है जो की दिखने में एक चेक की तरह ही होता है बट वो check नहीं होता है बट same to same दिखता है और वही demand draft है जो कि आपको सामने वाली party को देना होता है जिसको भी आप payment कर रहे हो उसे आप वो demand draft दे लीजिए वो अपने city में है जो कि अपने bank में जाके उस demand draft से जो कि पैसा collect कर लेगा तो बस इतना है आपको करना होता है डीडी जर्नेट करवाने के लिए इसे आप चाहो तो online भी कर सकते है online का process थोड़ा सा लग हो जाता है और यह जो कि बिल्कुल simple process है आप एक बार bank जाओगे आपका काम है जो कि हो जाएगा तो friends आशा करता हूँ जो कि आपको demand draft है जो कि पता लग गया होगा कैसे आप जर्नेट करा सकते हो simple सा process है चोटा सा process है और कोई problem आती है तो आप bank में पता कर सकते हो और कोई और जानकारी चाहिए हो था हमें comment करके जरूर बता है आज की इस वीडियो में यह जानकारी ती मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टोपिक के साथ जब तक लिए जाहन वन दे मातरम